आज की रेसिपी के बाद चिले को बनाने का और खाने का तरीका ही बदल जाएगा आज से इसको हम देखेंगे एक नए तंदूरी ट्विस्ट के साथ Hey everyone, welcome to happiness on plate आज की रेसिपी है तंदूरी चिला सांडविच सबसे पहले हम तंदूरी मिक्षर बनाएंगे एक बोल में डालेंगे 1 टेबल स्पून सर्सो का तेल एक टेबल स्पून कश्मीरी रेच चिली पाउडर एक टेबल स्पून धनिया पाउडर 1 तीजपून जीरा पाउडर 1 तीजपून चॉप किया हुआ द्रकलेसल काला नमक as per taste 1 तीजपून गरम मसारा पाउडर 1 तीजपून अमचूर पाउडर 1 तीजपून काली मिर्च पाउडर 1 टेबल स्पून कसूरी मेथी अब सबको अच्छे से मिक्स कर ले अगर जरूरत लगे तो एक से दो टेबल स्पून पानी मिला सकते हैं इसका एक प्रॉपर पेस्ट बनना चाहिए उतनी कंसिस्टेंसी हमें चाहिए ये मिक्स हो चुका है अब इसमें देंगे स्मोकी फ्लेवर एक कटोरी रखे और इसमें डाले सुलगा हुआ चारकोल का पीस और उपर से घी डाले अब इसको धक्के कम से कम दस मिनट के लिए रख दे दही का जो फैट है वो सारा फ्लेवर एप डॉप कर लेगा और एकदम बढ़िया सा तंदूरी मिक्षर बनेगा दस मिनट हो गए है और तंदूरी मिक्षर रेडी है एकदम अब बनाते हैं चीले के लिए बैटर एक बोल में लेंगे वन कप बेसन वन पोथ कप चॉप किये हुए तमाटर वन पोथ कप चॉप किये हुए प्याज दो हरी मिर्ट चॉप की हुई अब थोड़ा थोड़ा पानी यूज़ करके बैटर बनाएंगे इसको थोड़ा फ्लफी बनाने के लिए इसमें आप बेकिंग पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं बैटर की कंसिस्टेंसी हमें सेमी थिक रखनी है इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह से होनी चाहिए इसमें लगबग 3-4 कप वाटर यूज़ हुआ है बैटर रेडी है अब बनाते हैं चीला एक तवा लेंगे और उसको अच्छे से ओयल या घी से ग्रीज करेंगे ध्यान रखें तवे को अच्छे से गरम होने दें एक बार फिर फ्लेम लो कर दें बैटर का पोर्शन डालेंगे और इवन ली स्प्रेट कर लेंगे लेयर बहुत ज़्यादा मोटी नहीं रखनी है ध्यान रखिएगा अब ब्रेट के स्लाइसे इस तरह से उपर रखेंगे और इसको एक तरब से अच्छे से सिखने देंगे जब तक यह ना सिख जाए बैसन थोड़ा पकने में टाइम लेता है बस अब तंदूरी मिक्षर वाली धही का नंबर आने वाला है करीब दस मिनट हो गए है अब इसको पलट लेते हैं कितना बढ़िया टेक्शर आया है अब इसको इस तरह से कट करेंगे चारो साइट से और बीट से भी दोनों ब्रेट पीसे को अलग करेंगे अब साइड में रखें चीले के पीसे को ब्रेट के ऊपर रखेंगे और फिर दोनों ब्रेट पीसे को एक के ऊपर एक रखें सान्विच की शेप देंगे अब आती है तंदूरी मिक्षर की वाली एक तरफ अब तंदूरी मिक्षर को अच्छे से स्प्रेट करेंगे अब दूसरी साइट पे भी तंदूरी मिक्षर लगाएंगे और उसके उपर से भी घी अब पलट के फिर से दो मिनिट के लिए सेख लेंगे तो तंदूरी चीला सैंडविच रेडी है क्यों तही काधा न आज से चीला बनाने का तरीका बदल जाएगा तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और हाँ प्लीज हमारे चैनल को सब्स्क्राइब करना ना भूले जल्दी मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ तिल दिन बाई बाई और टेक केर लगाय ज्गा सर airport ख। लगा बबड़ कर Kristinуждर हो प्लीज हमारे लोगा एक दृस्क्राववा क fonctionne लोग